शरमसार है जितना की मुसल्मान है उस पर कोई वो नहीं है अब मैं जवाब देदू बाबरी मस्जिद का इन्हों ने कहा कितनी अजीब बात है शेटील साहब कि मुनाफकत की हद देखिए वो मुल्क जिसमें सोमनात के मंदिर को लूटने वाले गजनवी 17 बार महमूद गजनवी ने सोमनात के मंदिर को लूटा उसको लूटने वाले के नाम पर मिजाईलों के नाम रखे हो और वो मुल्क यह एतराज करे कि जहां हिंदू अक्सरियत में है उन्होंने बाबरी मस्जिद को क्यों अफकत अगर तो आप अपनी कौम का हीरो बनाते हैं महमूद गजनवी को जिसने की 16-17 बार सोमनात के मंदिर को तोड़ा यानि की जब आप में जान थी जब आप में सलायत थी जब आप में दमखम था उसने तोड़ा वो कोई मुगलों की तरह हिंदुस्तान में आके अबाद बात नहीं हुआ था, वो लुटे रहा ही था, कन्फरम्ड है ये इंडिया पाकिस्तान की तारीख में कि एहमद श्हाबडाली, महमूद गजनवी, मौहमद बिन कासिम, मौहमद गोरी, शाबुदीन गोरी ये सारे के तारे ये आते थे लूटके चले जाते थे, एहमद श्य का लुटेरा तो हीरो है अच्छा फिर आप यह देखें बाबरी मस्जद चार सो साल पुरानी मस्जद जिसका अंग्रेजों के जमाने से केस चला रहा है 216 साल केस को हो गये हैं पहले अंग्रेजों के यहाँ चला उसके बाद इंडियन कोर्ट में चला एक बाबरी मस्जद जिसके नीचे प Biz आकि लाजिकल सेंडिया ने। रिपोर्ट दी है इसके नीचे एक स्ट्रक्चर हमें मिला और वो फस्ट्रक्चर किसी मस्जद का नहीं है इसलाम आया यहाँ पर भारत में तक्रीबन उसी जितना पुराना इसलाम है उसी वक्त आ गया था 7th century में केरला में मॉस्क बन गई थी लेकिन North India में यह आया invaders के साथ सबको पता है यह बात उसी बाबरी मस्जिद के नीचे जो structure है क्या वहाँ कोई church था तो नहीं यह तो सारे Portuguese और British I-East India Company उसके साथ में missionaries आई क्या वहाँ पर कोई सिखों का कुछ था वो भी नहीं था क्योंकि सिख मजब को तो आये हुए 400-500 साल हुए है और वहाँ पर तो कोई सिखों का नहीं आयोध्या महा भारतानी जो हमारी जो एक बहुत पुराना हमारा एक हमारी किताब है रामायन उसके अंदर आयोध्या का जिकर है राम कहां पैदा हुए पूरे हिंदुस्तानी के हिंदुस्तान के यह बच्चे को पता है आयोध्या में पैदा हुए उस जगहें पर पैदा हुए तो हिंदुओं ने यही कहा ना कि एक ही राम है एक ही चिगह पैदा हो सकते हैं तीन साड़ तीन लाख मसाजिद हैं आपके पास मसाजिद जो है वो अल्ला का घर है जहां जाके इबादत करनी होती है सौधिय औरेबिया में रोज न आपको चाहिए था कि आप कहते कि यार इस मुल्क में ये 100 करोड है इनका भी एक बिलीफ है हमारा जैसे बिलीफ है इनका भी एक बिलीफ है एक ही राम है एक ही मसाजिद के नीचे पैदा हो सकता है ऐसा तो नहीं है कि कल को हिंदू कहेंगे कि नहीं साड़े तीन लाख के नीचे वहां पे वो पैदा हो सकते थे आपने खुशी-खुशी दे देनी चाहिए थी यार मका मदीना के अंदर तो गैर मुसल्मान जा नहीं सकता आपने हाइवे के उपर लिख दिया है कि आखरी एगजिट है नॉन मुसलिम के लिए ले लो इसके आगे इसके आगे हमारी होली सिटी शुरू हो जाती है आप अपने शहर में गैर मुसल्मानों को आने तक की जाज़त नहीं देते दुनिया भर से कोई भी हो हिंदूओं के मुकद्श शहर काशी हो मतुरा है अयुध्या है हजारों में मसाजिद हैं आज भी हैं आज भी हैं तो इंडिया है जहां प से जाधा म में मसाझद हैं अबादि कितनी है मुसल्मानों की पिसके सैंसे के मुताबिक 178 करोड थे चलेंजी 10 साल हो गए हैं तीस करोड़ को गए मसलमान तो साड़ी 3 लाग मसाजद 30 करोड़ मुसल्मान भारत में तौ हर 100 मुसलमानों के हिस्से में एक मसज़िद आई एक मसज़िद आई हर सो मुसल्मानों के हिस्से में पाकिस्तान में 50 लाख हिंदू हैं और कितने functioning temples हैं 29 या 30 आपके तकरीबन 2 लाख लोगों के पास एक मंदिर है 2 लाख हिंदू के पास एक मंदिर है इंडिया में 100 मुसल्मानों के पास में एक मस्जिद है किदर है कौन सा कमपेरिजन है सर कहां पर आप बाबरी मुसलिम को कहता हूँ यह बात कि आप बाबरी मस्जिद के तूटने पर अफसोस तब जाहिर करें जब आप यह कहें कि महमूद गजणवी लुटे रहा था और उसने सोमनात के मंदिर को लूटा मेरे मेरे पास यहां जामिया में जो पिछले साल लड़के जो हमारे यहां जामिया के अंदर जो प्रोटेस्ट कर रहे थे उन्होंने शकील साब मुनाफ़त की हद देखिए वो बच्चों को बता रहे हैं वहां पे हम उस कौम से हैं जिस कौम ने महमद बिन कासिम दिया जिस कौम ने महमूद गजनवी रहमत उले आले दिये भाई अगर महमूद गजनवी रहमत उले आले है तो तुम्हे हक क्या है होए कि तुम जाके अफसोस करो कि हिंदू ने तुम्हारी मस्जिद गिरा दी, हग क्या है आपको फिर, महमूद गजनवी ने भी जो काम किया 17 बार, आप अगर उसको गलट ठहराएं, तब आपको यह हग बनता है, कि आप कहें कि हाँ, आपके साथ गलट हुआ, और फिर मेरे जैसे लोग भी खड़े होंगे, कहेंगे बिलकुल गलत हुआ, बाबरी मस्जिद को शहीद किया गया, यह लवज इस्तमाल करूँ आप शहीद, जब आप महमूद गजनवी को हीरो नी मानेंगे, हमारे मंदिर को लूटने वाले को तो आपने हीरो बना दिया है, बाबरी मस्जिद पहले टूटी थी या पहले आपन अबदाली, गौरी, गजनवी को हीरो बनाया था, लगते क्या हैं वो आपके, आपने मिजाईलों के नाम रखे हुए हैं, क्या लगते हैं आपके वो, कोई अरब था, कोई तुर्क था भई, आपका क्या लगता है, कोई सेंटल एशिया से आये थे वो तो सारे, अफगानिस से एक पाकिस्तानी के पास जवाब नहीं है कि महमूद गजनवी से उनका तलुक है क्या, अब टीपू सुल्तान को अब आज जाके अपनाया है, इमरान खान ने दो साल पहले, क्या हम उस कौन से हैं टीपू सुल्तान, इतने साल, मेरे दोस्तों ने पूछा भई, ये टीप ये सारा जो प्रोडाम आपने रिकार्ड किया है, इसको थोड़ अरबन सार रिवाइंड करके जरूर देखिएगा, कि आपने जो अभी बाते की हैं इस पौर्चन में, जो पिछले दस मिंड में जो आपने बाते की हैं, वो आपने अपने पिछले जो एक गहंटे का अपने बहुत सारी बाते शायद आपको जिजबात की वजह से आपको मारजद देता हूं कि चले आप जिजबाती हो गए जो शायद आपको जो आपको जो एना नहीं होना चाहिए था अब सर रिक्वेष्ट यह आपने सर ये शुरुव में कहा था कि जनाब मस्धिय और मंदर बराबर बराबर हैं पक इंडिया में और गंटिया और आजान बराबर बराबर है तो सर शकील साथ आपकी तोजोग के लिए भारत आपने कहा था कि भारत स्कुलरिजम है secular state है और वड़ा शांदार secular state है मैं आपकी बात को अर्बन साहब मान लेता हूँ चलें मैंने मान लिया कि गुजरात की जो फसादाद शुरू है वो जो आपने ट्रेन का हाथसा बताया उसके वजह स्टार्ट हुए तो सर गुजारश यह है कि इसका मतलब है कि वो जो आपने बात की थी कि हिंदू और मुसल्मान बड़े ही अराम से मस्जिदें और मंदर साथ साथ और बड़े अराम से रह रहे है तो इसका मतलब आपने इस बात से गलत साबित कर दिया ना सर दूसरी बात आपने का बाबरी मस्जिद सर गुजारिश ही है मैंने मान लिया मैं आपकी बाथ से सो फिस्ट इत्फाक करता हूँ कि ये बाबरी मस्जिद से पहले आपका राब मंदर था मैं मान लिया बिल्कुल तस्लीम कर लिया सर आपका सेक्लिरिजम कहां गया अगर चलें दो सो साल से डाइस साल से तीन साल से उस पे बाबरी मस्जिद बन गई चलें तो आपको सेक्लिरिजम का मजाहरा करना जाए थे थे ना आप उसके साथ मंदर बना लेते ना सर अब एक मस्जिद बन गी तो आप उसको मुझे उसके सब आप बनी बास सुने आप उसके ज्वाब जूरूर देवार थो झाहिए आप बने आपके मंदर रूंटे घस्नवी आपने कहा सरज हमें इसलाम ने दरस दिया है कि आपने का ना घजमी आपका क्या लगता है आपका मामा लगता है सर गुजारिश यह है कि जब आप जब हिंदू कहीं पे भी होगा तो आपकी उसकी आपकी कौम का हिस्सा होगा ना वो इसरे इंडिया में तो हिंदू नहीं है अगर जो बाकी मुलकों में हमारे नहीं है कौम का हिस्सा हिंदू कहीं पे भी है यह वरना नेपाल अंडिया में होता वरना नेपाल इडिया में होता हम मजब के नाम पर कौम बनती है आगे चले हम लेकिं चले आप नहीं मानते यह तो आपकी अपनी राए है ना आपके अपने मजब का ने इंडियन स्टेट की राये है इंडियन स्टेट की अफिशिल स्टेटि पोले सी बता रहा हूं आपको हम मजब के नाम के को हम नी मानते है। जी ठी को फीर चलेृट विगव ठीक होंगे आपका हग ही आपकर Scout URB का हर स्टेट को हक है कि अपने रूल बनाए आपनी उसको डेक्लियर करें जो भी उसका है मैं तो सर्फ गोजारिश यह है इनसानी नाता आप मेरे भाईय amigo मुझे उसका कोई वो नहीं है मैं आपको बिल्कुल जो एना मेरे नजर में अप reasonably बराबर नहीं है इनसानियत के नाता रे बिल्कुल मैं आपको मुझे यह लेकिन क्यूब वे शकी नजफी आपको मेरा मरे एक लव गुआ से मेरा कोई तालुग नहीं है सवाएं इसलाम के मख़भ के ठीक है ना और मैं इसको आउन करूंगा मुझे और ये बात आपकी बिल्कुल बजा आए ठीक है आप ये दूस्त कहरे हैं कि आपकी नजर में वो लटे रहा था मैं इसमें कोई मुझे इसकी मुझे आपकी राय का इतराम है आपको हक हासिल है कि आप इसको लटे रहा कहें लेकिन आप मुझे ये मुझे ये हक दें कि मैं उसको अपना हीरो मानू ठीक है जान है ये देखें माइट इस राइट ये दुनिया आप इसको मजभ से इसको हटके भी देखेंगा तो ये ताकत का कानून इसको मज सर मुसल्मान आपका भाई है कोई मुसल्मान आके अगर आपके ही अपने मुआशरे के अंदर जुल्म तशद्द करें बेहन बेटियों की आबरू लूटे तो क्या वो तब भी भाई है सर बिल्कुल भाई है कि आपके अगर उलाद सर सुने ना उसका जवाब सुने ना उसका जवाब सुने ना आप सर हमारे घरानों में हमारे बच्चे अगर ना फर्मान होते हैं तो क्या हम उनको कतल कर देते हैं या उनको हम डिकलेर कर देते हैं कि हमारे बच्चे नहीं है बात अगर उसने गलत काम किया, गुजारिश यह है, कि देखें, आप इसको अगलत काम किया, आगे बोल रहे थे हैं, आप उसके बोलें, उसने गलत काम किया, तो, जवस्वसके ब्रॉद्ट काम किया, मैं उसको बिकुल कंडعم करता हूँ, ठीक है न? तो मैमूत घसनवी क्यों करते ए? मैमूत घसनवी क्यों क्यों करते उसने क्म सा जरी कम किया गुजारेश सुन ले ना मैं जबाई था जिसारै आप जबाई भुजारेश ये है क Been ने ये आर्ज़ किया आपके देखे आप्स नज़र में उसने गल aku metabolism क्या हो रहूं कि उन्हें आफके मंदल होंगे मेहमूत घस्माजिय करने हैं। होंगे या लुटे हैं। चले अचछे लुटे रहाँ। मैं अरुपन् incentives की बात को सेकंड करता हूं जो मान लेता हूं। इनकी बात को मैं मान लेता हूँ. लेकिन सर गुजारिश यह है कि अब इस में देखना यह पड़ेगा ना कि यह तो आपका नजरीया है ना कि उनने लुटा. अब आपका नजरीया कि उनने लुटा या नी लुटा. सर मैं केह रहुं लूटा है मैं केह रहुं लूटा है मैं तो इस बात-स इंकार नहीं कर रहूँ जो तारीwest का इसा यहा है जょ फतुहात – सुमनाप का मंदर गुराया गया है हम इसमें कोई शयक último बड़े उसको बियान करते है देखे इसंटेवीव से पहले मैं शिकील साब से यही बात कर रहा था यह अर्स कर रहा था कि देखें यह एक point of view तो अलग है ना आपके नजर में जो चीज अच्छी हो सकती है जो situation के मताबिक जो हलात के मताबिक जो एक फैसला policy अगर एक बन गई वो बात में जाके 10 साल बात वो घलस थाबित हो गई उसने हमें नहीं लुटा सुने उसने हमें नहीं लुटा मेhmood गजनवी का governor था अयाज जिसका मकबरा है लहोर में उसने लहोर को आग बगा दी पूरे लहोर को आग बगा दी मिरने वाले मुस्लिम भी थे, जलने वाले मुस्लिम भी थे. Sir, Arvaj sahab, आपकी बात, मैंने आपकी बहाँ से डनाये नहीं कर रहा हूँ, आप दुरुस कह रहा हैं. वो, वो hero कैसे है? वो, वो hero कैसे है? तरस्टोले, ना, सर, आप मेरी पूरी बात को मकमल तो होने दे, मैं कि पूरी बात सुनी, आप मेरी बातों के नहीं है, तो आपके तो कि वाजनवी की बात करते हैं हम तो मुसल्मान आपस भी लड़ते रहे हैं सर हम एक मुसल्मान ने गले काटे हुए है आपके इनके हिंदूस्तान की तारीक में आप देख लें कि हमने मुगलों ने एक दूसरे के साथ क्या लड़ाया की है तो आप हिंदू को तो अलग रख द कुछ नहीं हो रहा हूं देखें यह देखें आप इसको हर चीज़ इसको देखें मिन आपको नहीं लूटा एक मैट है सीदी सपाट लगना लगी अपनी पात नहीं करूंगा गुजारिश ये है इतनी सी है दस सेकंड में दलील होती है यह यूं दलील दे में अधिनों मैंमूद गसनवी भी उव्हाल को लूटा मुसल्मानों को भी कतल किया महिमूद गसनवी के गवर्नर ने पूरे लहुर को आग लगा दी आज वो कोई गवर्नर था उसका मकबरा है और और वो हीरो है अपनी कौम के कातिल हीरो कैसे होते हैं यह जानना चाह रहा हूँ, अगर उसामा बिलादिन ने आपको मारा, आपके लोगों को मारा, सतर हजार पाकिस्तानी वर और टर्र में मारा गया, वो हीरो कैसे है आपका? सर, मेरा हीरो नहीं है, वो, गुजारिश यह है, कर देखें, अगर एक portion का, वो, एक portion को, अगर एक मुसलमानों का, आपने का, मेरा भाई है, आपने का, मेरा भाई है, जी, बिल्कुल, मेरा भाई है, उतामा बिलादिन, I don't think, तो, आपका भाई है, आप मेरी पूरी बात सुन ले, आप मेरी पूरी बात सुन ले ना, मैं एक मिनट के लिए चुप रहूंगा उसमें आप ये नपो दिएगा कि आप मेरी बात सुनें आप बात कहें जो बात कहनी है। एक कॉर्शन जब ये मुसलमानों का उसामा बिन लातन को एक मुसलमान है। नहीं मार रहे हो सर जो गलत किया एक सेकेंड सर जो गलत किया आप ये कह रहे हैं बाहैसियत हम मुसल्मान हैं भाई मानते हैं लेकिन कुछ गलत किया तो कंडेम करते हैं I got your point I got your point तो महमूद गजनवी को कंडेम करेंगे या नहीं करेंगे सर देखें गुजारिश यह है कि मैंने आपको पहले ही अर्स किया ना कि अब देखें मैंने उस वक्त के जो हलात हैं जब उसकी तारीख है ठीक है ना गुजारिश यह है आप मरी बात सुले आप हसने है ठीक है मैं अगे बात करें उसके हाँ देखें मैं अब उसको मैं कऊंकि अपकी बात दुरस्त है फहले तो इसा भार पर डिबेट होगी ना कि वह थिए वह जाय क्ली यह वाकर पूछने के मैंने पुछ आपसे कि लूटा हूगा यह लूटा था मैंने तो आपकी बात को आपने इसको मनाजरा बाजी न पांड बाजय ना करें ने टाइम रहें पुलें रिज मनाधरा बाजी आपने बहुत किये फेस्बुक के किस्टरा की मनाधरा बाजी ना करें एक स्टेंड लें उसके फर स्टेक करें ठीक है अज्सल्फ़ाब अली शरियती जिनके बारे में कहा जाता है कि वो इरान के इसलामी इंकलाब के आर्किटेक्ट के इन्हों ने भी महमूद घजनवी को कंडेम किया है कि उसने शीयों के खिलाब भी बहुत जल्म किये ठीक है आप एक बात नहीं कर रहे हैं आप इसलिए आपने पड़ी होगी कि महमूद घजनवी आपका हिरो है या नहीं है दोनों बाते ना करें आपकी बज़र आपकी ये चाहरा हूँ एक बात करें Do you condemn him or not? अगर मेरी अगर मेरी आप से मेरी जाती राय पूछ रहे हैं तो मैं आपको जवाब दे देता हूँ ठीक है ना? मेरे तो 6 ही तो मेरी जो जो जाती रहेव बतारों आखना हूआ आपको ठीक है ना? बिल्को परस्न रहेवाइ जिसक ना? जितने भी बिल्कों इहMaybe बाद इसमें दो रही नहीं हैं कि जो भी बाहर से आए वो कोई इसलाम भिलाने नहीं आए थे ठीकर ना वो एक ताकत का कानून था उस ताकत के कानून के टायत आये थे वो कबजी के खुआए से आये थे वो बिलकुल माल और दोलत जो है उस पे रिसॉर्से पे कबजे के लिए आये थे चाहिए वो मुसल्मान थे या कोई और मख़ब था उस अब ने यहीं किया जहां पे भी हुआ है इस इंडिया कमपनी वाले आये मख़ब ताकत पे आये सब जो कुछ भी किया वो उस ने इस्वार्से के लिए किया सर इसके इंडिया केंपनी को कोई पाकिस्टाणी अपना हेरो नहीं मानता मेह्मूद घरणवी को हमसे को लोग हिरो मानते हैं इस बात पर सलेबा युकर तो मांते हो युकर तो मैं पाकिस्तान बैठे हम प्ते एंड हम मुल्हक ने अपना उसको सल्सक्राँ आएffam आप अपनी राय दीजिए कि मेहमूद गादली को आप हीरो मानते हैं या आप उसको कंडेम करते हैं इस बात पर दूसरों के साथ ना करें वाद सर्फी से आप ने आपको पहले ही आपने मेरी पुरी हिल बात ने सुनी मैं आपको यह का आए जो भाहर से जो भी आए वो ताकत कानून के तहट आए ठीक है उनको आप हीरो समझें या जीरो समझें आपको क्या समझते हैं सवाल यह है हम तीनों के लावा कुछ उथा बंदा नहीं डे रहे हैं और आपनी राइट अब इसका मतलब है कि जो सोमनाथ के मंदर पर अटाक किया उसको लूट आ उसको आप कंडम नहीं करते बिल्कुल मैं उसको नहीं कर रहा कंडम क्यूंकि वो ताकत कानून था वो लड़ाई थी वो उसमें कोई मज़ब का कोई तालुक नहीं था तर इसलाम की तालिमात क्या है इस हवाले से इसलाम इजाज़त देता है एक हुकमान को दूसरे मुल्क पे सर दूसरे मुल्क पे वो हमला करे और उनकी अबादत गाहों को ताखतो ताराज करे उसको लूट के ले जाए इसलाम का मौकफ क्या है इसके बारे में परकुल इसलाम इस बाकि कतन जाज़त नहीं देता तो फिर भी आप महमूद गज़नी को कंडम नहीं कर रहे हैं कि उसने इसलाम के खिलाफ किया तर मैं इसको इस देखे मैंने आपको का अगर आप इसलाम के उस पर बात करेंगे तो उन गलत किया उसने ठीक है लेकिन अगर आप टाकत के कानून के ताइट आप इसलाम को मानते हैं कि ताकत के कानून को मानते हैं देखे आप दुनिया में जब आप रहते हैं तो सिर्फ आप मजब के बन्याद पर तो ही आपने रहना है पिर आप जब आप बात करते हैं तो आप मजब के साथ तो आप को वास्ता नहीं होगा आप सारा आपे दूनिया में रहते हैं तो कुछ चीज़े करनी है ना जुमान साफ आप से पोछ रहा हूँ आप ताकत के कानून को मानते हैं या इसलम को मानते हैं आगर क्यों कर रहे हैं सिर्फी बात करें देखे ना सर गजारश है के अगर ऑगर इसलिए चाहरा हूं कि यह बात तो था रही भाफशोन हो आप नहीं पड़ी मेमुद घजनवी का नहीं पता आपको कौन थे वो सब गुजारिश यह देखे ला गुजारिश यह यह कहीं भी क्या कहते है जो ना अब इसको मुझे बताया ना कि यह तो दो तरफ है ना हिंदू कहते हैं कि इन्होंने लूटा तिक कहना मुसल्मान कहते ह तारीक मेमुद घजनवी की फिर आप कहेंगे कि प्रोडाम लंबा बहुत हो गया है अच्छे चले मुझे अपको अंदाजा है आपको अंदाजा है कि यह गुफ्तगू लाइव होगी लोग देखेंगे इस लोकल को आपको अंदाजा है इसलिए इसलिए तो मैं कह रहा हू है आप राइड लेते हैं इसी के उपर कि सोमनाथ के मंदिर को तोड़ा एक सेकंड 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 अभी दस निट पहले आपने कहा हम इस बात पर पाकिस्ताने बड़ा फकर लेते हैं कि मैमूल घजनी नहीं नहीं इतएे हैं किनी मानते सवाल उसका है चल continents मैंने मान लिया मैंने का मैंने ये ये कह लिया कि अगर आप इस्लाम के नाम पर आएंगे तो आप ने घलत किया पिर आप अगर अगर मगर कर रहे हैं किया अलामा इक्बाल का शेयर है या किसका है ये मैं आप जो है ना भुत शिकन कहलवाना पसंद करूँगा भुत रो फरोश नहीं कहलवाना पसंद करूँगा तो क्या ये हीरो बनाने वाली बात है कि नहीं है आप अगर मगर ना करें अ आपकी honest opinion क्या है? उन्होंने मंदर के अटैक सर्शेस, मंदर को लूट के condemnable काम किया, आप उसको condemn करते हैं तो नहीं करते हैं, नहीं करते हैं, सर एक बात है, इतना लंबा नहीं होना चाहिए यह मौजूग। मैं क्या हूँ, बाबरी मस्जिद को तोड़ा, सुने सुने, ऐसे जवाब तो क्या होता है, हिंदूों ने बाबरी मस्जिद को शहीद किया, मैं यह कहता हूँ, बात खतम हो गई, अगर मंदर करें, गुजारिश ना करें, बात करें, आप यह बता दे न, आरवन साहब, कि और अगर आप ने चाहिए ती यह ता भी आप ने का आए न, और तरही को फिर ना चाहिए था, नहीं तोड़नी चाहिए थी, मैं दबागे दोहल ये बात कह रहा हूं हुँ भई, अब प्ताएं इसबहले को आपको ये नहीं ज़लत इमसा था, आप से दोड़रात को गुमा आपने पूछा गया है कि महमुद गजनवी ने इसलाम के इसाब से गलत किया कि नहीं किया आपने कहा कि इसलाम के इसाब से गलत किया अगर इसलाम के इसाब से गलत किया तो महम्मद जमान इसलाम को मानते हैं कि नहीं मानते हैं आपने का मानता हूं अगर आप इसलाम को मानते कहूं कि मैं उसको कंडम्ट करता हूं कि अगर इसलाम किसी को इस बात की जाज़त ने देता कि किसी के मजब के आप उसको जाके उनकी उनके खुदाओं को बुरा कहें उनकी उनकी बादात को आप खराब करें उसको इसलाम इस बात की कतन जाज़त ने देता जब तक कि उनकी तरफ से पहल ना की जाएए आप को शर्ख अंगेजी की आपके खिलाफ कोई बात ना की जाए आपके साल राएज ना की जाए उसक्मित एस्लाम सुला का और अमन का दास देता है कोई गजनी नहीं गया हमारा राजाराजक-वारणा वहाँ पर localized करने के लिए आपने तो पहले ही आप मेरी पूरी बात सुन नहीं रहे मैंने आपको पहले ही कहा दिया कि मैंена उसको गलत parking मैं इसको बिल्कुल उसको conduct करता हूँ कि मैंने यह बात के यह बात मैंने पहले दफ़ा ही कह दी थी कि उन्होंने गलत किया सर जमान साथ आपका हीरो है या नहीं है फिर वो ने मेरा हीरो नहीं है मैंने तो पहले हीरो नहीं है वो शकील साहब मैंने आपको पहले ही बताया था अर्स किया है आपको कि हमारी अगर एक पॉर्शन इस बात को मानता है हमारा मुस्लमानों के पाकिस्थानी कौम का, आवाम का एक मिज़ार्टी पॉर्शन इस बात को मानती है कि महमूद गजमी अहमेश अब्दाली हमारे हीरो थे मैं तो पहले आपको ये बात कहा चुक हूँ आप मेरी बातों को मतलब कि उसको मेरी इल्फास को आप सुन नहीं रहे हैं शायद मुनासिप प्रीके से उसको मैं समझ गया जमान साब इसका मतलब ये है एक चीज एक ऐसा बंदा जिसको आप कंडेम करते हैं उसको पाकिस्तानी स्टेट और पाकिस्तानी मौशरे की अक्सरियत हीरो समझती है अब हम आइंदा एक और मौशू की तरफ चलते हैं सर अच्छे स्टेट की तो मैं बात नहीं कर सकता क्यूंकर स्टेट का तो अपना मौकफ है मुझे तो नहीं आज तक जो है ना वो कहीं पर ऐसा नज़र आया कि उन्हें नहीं वो किया है सर टेक्स्ट बुक्स में उनको हीरो मेरा के पेश्किया जाता है किसी नॉन नथ अच्ट ने नहीं रखा रखा है किसी नॉन पछेट मैंग्माडी के कर लें सर बARK पृट्फवी मिजायल भी तो है! जाहिब डूब श्रफी मिल्साइल किसके नहीं किसके पीछे अटे ना आपके अपरे पिछिवी चोहान कहा अभी रिकॉरडिड है जी ने सब्सक्राइब आप पिर्थवी मजाइल अपर पिर्थवी राड करुषान के नाम पर पिर्थवी मजाइल भी तो है ना ये तभी मने पकड़ा इसे अच्छा चले सबस्क्राइब आप बताएं again, distortion of history in Pakistan at its best हमारे हम धर्ती से जुड़े वे लोग हैं साहब हमारी मिजाइलों के नाम जो है वो उसी के उपर बेस्थ है पृत्वी राज चोहान के नाम प्लीज लेट मी फिनिश पृत्वी राज चोहान के नाम पर पृत्वी मिजाइल नहीं है या अफ्ताब इग्वाल साहब ने भी अपने प्रोडाम में बात कही थी जिससे मैंने उनके फोन किया उनको उनको समझाया उन्होंने मुझसे माफी भी माँगी इस बात के लिए हमारी एक मिजाइल का नाम है अगनी जिसका मतलब है आग एक मिजाइल का मनाम है प्रिथवी जिसका मतलब है धर्ती ठीक है हमारी जितने भी जो नैचरल फोर्सिस होती ना वो उनके नाम पर हैं जिनको हम लोग बानते हैं एक मिजाइल प्रिथवी अगनी ये ये मिजाइल होगी उसके बाद में उसके बाद में हमारी जितनी भी और जितनी भी मिजाइले हैं, हवा के नाम पे, पौवन के नाम पे और इस तरह के नाम हैं, एक भी मिजाइल किसी आदमी के नाम पर नहीं है। मैं इसको अच्छा नहीं समझता है। माशरे को कितना नुक्सान पहुचाया है और कितना फाइदा है। मैं गामदी साब का मदा होना और बात है। मैं गामदी साब की तमाम बातों से इतफाक नहीं रखता हूं। मैं उनकी इस बात से इतफाक बिल्कुल नहीं करता हूं। कश्मीर पर हमारा हक है जब तक हम ये ले नहीं लेते भारत से सुना नहीं हो सकती और ना तजारत हो सकती है। मसला कश्मीर सिर्फ जन्ग ही से हल हो सकता है। उन्होंने ये भी कहा कि अब ये मुलक इमानदारों के लिए जहन्म और बदमाशों के लिए जन्नत बन चुका है। शानवाज फारूकी जो चीफ एरिटर हैं जसारत के जमात इसलामी का जो अखबार है। वो कहते हैं हकुमत इलान जहाद करे तो मुदी कश्मीर खाली कर देगा। हुए है तीन गंटे से तो हम किसी बात पर जो है ना वो हमारे ज़स्वात एक दूसरे से नहीं मिल रहे हैं हमारे इस अखिलाफ हात हो रहे हैं तो आप सोचें कि दो मुलक जो 73 साल से एक इस्यूस पर इस्वाफ करके बैठे हुए है इस्यूस दिर्मयान में हैं तो अगर उन बड़ा ही आगे अब हमें समझाएगा बच्चे दो लड़ रहे होते हैं तो बड़ा ही आगे समझाता हूं को फिर एक को एक लगाता है नहीं मुझसे सुनने कश्मीर का हल यह है लाइन ऑफ कंट्रोल को इंटरनेशनल बॉर्डर बनाएं दो टूक बात होती है यह कौन सी तो आपने ज़सा जवाब दी है ना गर वैसा जवाब मुझे देना पड़े कि मेरी उपीनियन क्या है और वो बिल्कुल खाब खयाल की दुनिया में हो तो मैं कश्मीर को ठाके और गुजरात के पास ना उसको सेट कर दूँ यह क्या बात हुई देखे यह तो आपको रखी गई है एक रियलिस्टिक हल क्या नगर आता या पको अचा सब वी कन्फूल एक और स्वाल पूछ रूँख रूँ सब्सक्राइब करें इक क customs करने ते मुझे अपना आरवand साब का आरवand साब नहीं तो आपका खिया नहीं ट kulli made खिल्ए तर जहां कि अनटिबे के थड़्ट पर्टी यह ने हमें जा अब फर है और किना म कित ज़िकुणन पर मदशने पर्टी थ्हिए दियाاص और कर दो जो आप ने बात कि ना लाइन अफ कंट्रोल वाली जो उसको इंटरनेशनल बार्टर ये ये परपोजल कई दफ़ा चल चुकी है मुशरफ साब के दौर्बे में चल चुकी है बहुत सारे उसमें चल चुक है और ये भी फैल हो चुकी है ठीक है ना मैं था पार्टी इस लिए कह रहा हूँ आपको पहले का कि जब हम दोनों मुमालिक बैठ कर किसी ये शिमला माइदे की बात की ना तो वो अगर जब दोनों उस वक भी नहीं कोई तैय हो सके कश्मीर का वहाँ भी शिमला में कोई बात नहीं हो सकी तो फिर जहरी बात है कि किसरे बंदे को आना पर अंदर बलोच ने नवाए वक्त में ये एक आर्टिकल लिखा दोजार तेरह में और इंडिया के साथ उसके बाद भी सरदार पटेल ने ओफर की और ये तीन चार मुसनफीन के मैं आपको नाम ले सकता हूं सरदार शौकत हयात ने बात लिखी परोस खानून ने लिखी चौ सरदार इबराहीम जो एजे के के पहले प्रेजिनेंट उन्हों ने लिखी कि सरदार पटेल ने ओफर की पाकिस्तान को कि आप हैदराबाद दक्कन से दस्ट बदार हो जाएं उसको छोड़ दें कश्मीर ले लें लियाकत अली खान ने सरदार शौकत हयात से ये कहा एक शौ तो मुझे नहीं मालूम कि ये कितने पस्रिक को मालूम है ये बाद ये नहीं मालूम लेकिन देखें मैंने आपको पहले भी बाद ये कही थी कि ये उस वक्त की सिचटोईशन और हलात के मताबिक कोई बदा या कोई स्टेट ऑफ स्टेट और या स्टेट फेड़ ऑफ हैड ही होगी तो वो पालिसी अगर बाद ना घलस हाबित हो जाती है तो अब इसका तो फिर कुछ भी नहीं कह सकते ना सर कश्मीर पे पाकिस्तान का मौकफ क्या है यह वहां पे मुसल्मानों की मजौरिटी है वो पाकिस्तान से इंटिगूस है जुड़ा हुआ है एदराबाद धकन पे आपका क्या क्लेम था उसकी अबादी एटी परसंट अबादी हिंदू थी आपके साथ कोई बॉर्डर नहीं लगता था आपने जूना गाड़ की एकसेशन इसी तरह कबूल की जिसके बारे में अमबैसेडर जो हैं सा हमारे एक मैस्डर हैं उन्होंने ये लिखा कि पाकिस्तान का केस कश्मीर पे इरोड हो गया आपने जूना गड़ की एकसेशन कबूल की हर हमारे जूना गाड़ की फोर साइट कहां गई थी उनको अंदाजा नहीं था कि हम कश्मीर पे अपना केस खराब कर रहे हैं चिकील साथ मैंने आपको यही कहा ना अगर एक हैड अफ स्टेट उस वक्त के हलात के मताबिक अगर पालिसी बनाता है तो ये तो बाद में आप वकत ने फैसला किया है ना कि हो घलस थाबित हुई है ज़ित सही थाबित हुई है तो अब इसके बारे में मैं क्या कमेंट कर स सर आप कैसे समझते हैं आपके आपके ख्याल में यह जलत थी के सही थी मेरा ख्याल है क्या कि अब मुझे उसके रहलात की मताबिक जो एड़ आप देखना चाहिए गा क्शमीर का अगर क्शमीर का मसला इतना लांग नहीं जाएगा और शुक्ता हुए हम कश्मीर को हमारा ज जल्दी हाल हो जाएगा या ठीक हो जाएगा फाट गलत नजसरा आता है उसमें गलत नहीं था हमारे जो लीडर्स थे जिनके बारेमें हमें दिनराद बताया जाता है कि उनकी बसीरत बड़ी आला दर्जे की थी पार्टी थी उसमें कोई बंदा ऐसा नहीं था जो उनको बता देता कि आप गलत पालसी पे जा रहे हैं है अधराबाद धक्कन आपको नहीं मिल सकता जूना गड़ आपको कभी नहीं मिल सकता आप कश्मीर पे फोकस करें आपको प्लेंग में राके कश्मीर मिल रहा था आपन कश्मीर को ऐसे दिया जा रहा था प्लेड में रखके हां जी बिल्कुल दिया जा रहा था सदार पटेल ने ओफर दी थी अच्छार ये क्यों बाते हैं पाकिस्तान के अवाम को नहीं बताई जाती हैं अगर यह आप अवाम को बताएंगे तो फिर वो कश्मीर पे इतना ध्यार फिर इंडिया का बात में क्या चेंज हुआ कि उन्हों ने बाद में वो इसको इशू को लेके चल रहे हैं वो भी तो वो क्यों यह दो papor आज अगे अगर आब की बात आप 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 एस सी बात कर रहे हैं सुने आप जो बात कर रहे है न उसमें ना सर है ना पैर है अगर अप कहरें मैंने यही पूछ आधार है। कश्मीर तो अजाद ही था, आपने माराजा कश्मीर के साथ में स्टैंड स्टिल अग्रीमेंट साइन किया था, कि आप उन पर अटैक नहीं करेंगे, मगर आपने किया, अगर एक लम्मे के लिए आपकी बात को मैं तस्रीम कर लेता हूं, तो आपकी इंडिया के लिए यह फैक अटाहिए अप्की प्रेश्री में से दिया गए, कि आपको नहीं पता यह बाट, सब क्वेस्टन तो सुन लेँ ना क्वेस्टन यह है कि चलें, यह हम आपकी इस बात को मैं मान लेता हूं, चलें, क्वेस्टन यह है मेरा कि किया, इसके बाद इंडिया को, एंडिया की को UN में लेकर गए UN में इसके उपर बहुत सारी resolution पास करी उन्हीं में ऐसे एक resolution है resolution 47 नाम सुना है कभी आपने क्या है उसमें पता है आपको जी बताएं आपको नहीं पता मतलब सर मुझे नहीं बता आप बताएं जी प्लीज बताएं UN resolution 47 April 1948 48 में पास हुई और उसके अंदर तजवीज दी गई कि यहां पर plebiscite करवाई जाए plebiscite करवाने के लिए तीन शरायत रखी गई पहली शरायत ये रखी गई कि पाकिस्तान को जो हिस्सा कश्मीर का आपके कबजे में है वहां से completely अपनी फोजों को हटाएं पंजाबी और कबाईली जो वहां पर आए हुए जितने भी जो भी कश्मीर का नहीं है उनको वहां से हटाएं फिर इंडिया भी भी मिलिटराइज करेगा लेकिन इंडिया को इजाज़त होगी कि वो minimal amount पर अपनी forces को वहां पर deploy कर सके to maintain law and order उसके बाद में इंडिया वूड अपॉइंट अप लेबिसाइड administrator और फिर वहां पर plebiscite होगी और यह सारे के सारे steps जो हैं यह sequential है कि पहले पाकिस्तान ने यह करना है फिर इंडिया यह करेगा उसके बाद में plebiscite होगी पाकिस्तान ने कभी भी अपने forces को withdraw नहीं किया उसके बाद ना ही कभी पंजाबी को withdraw किया और सर उसके बाद कभी फिर वहां पर resolution का आगे fulfill करने का जो क्या कहते है chance था वो खत्म हो गया you missed the boat again उसके बाद आपको मैं बता दूँ बात उसी resolution पर खत्म नहीं हो जाती है उसके बाद एक और resolution है and let me read it out to you यह तो बड़ा अच्छा किया यह तो be on बिल्कुल handy है मेरे पास यह information उसके पाद एक और UN करारदाद पास करता है और वो करारदाद क्या है उसका number बता देता हूँ वो है 51 और यह पास होती है June के महीने में दो महीने बाद और उसमें फिर से याद कराया जाता है पाकिस्तान को कि आप जो क्या कहते है resolution 47 है उस पर अमल दरामत करें अपनी forces को withdraw करें पाकिस्तान में नहीं किया यू missed the boat again अच्छा अच्छा इसमें अच्छा चले यह तो आपका मौकफ है लेकिन दूसरे नहीं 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 मैं United Nations की मैं मेरा मौकफ नहीं है खुदा ने आपको आखें दी है अंग्रेजी पढ़ने की सलायत दी है खुदारा अपने उपर एक रहम करें उसको पढ़ें यह UN resolution है उनकी अपनी website पे है महरबानी करें इसको पढ़ें महरबानी करें इसको पढ़ें अरवन साहब बात यह है इंडिया ने अपने step चलें पाकिस्तान अगर वो है तो आप अपना एक अगर अच्छा जेस्चर देते और आप अपनी forces को विड्रा कर लें जेस्चर अच्छा बुरा नहीं होता है युए न के अंदर जेस्चर पे काम नहीं चलता है युए न पे सिग्नेटरी जो होते है और जंग के बाद में तो यह किसा है खटब करना जा क्या आपको पता है एक सेकेंड क्या आपको पता है क्या आपको पता है United Nations की आखरी resolution कौनसी है कश्मीर पे क्या आपको पता है resolution कौनसी है last कश्मीर पे जी बताए 49 जनाब 307 है और वो भी 21 दिसमबर 1971 को जब आप जंग हार गए थे East Pakistan में उसके बाद में UN ने आखरी बार resolution पास करी है कि from now on this is a bilateral issue आप जाने आपका काम जाने हम इस मसले से बाहर है अच्छे चले बहुत अच्छा पॉइंट आगया आपका अब यह बताएं कि जब आपका जब आपका बाइलेटर आ गया तो फिर इंडिया चले इंडिया अगर step one above कर ले ना क्यों कर ले इंडिया आपको दुनिया ने कहा है कि यह पहले आप करेंगे you have सवाल पूचा गया यह सवाल पूचा गया पाकिस्तान ही अपनी forces क्यों हटाए तो United Nations आपको आलमी दुनिया ने आपको हटने को कहा गया इंडिया वह रामी दुनिया नेग्रेषर एन की उसमें पाइलेटर बात कर दी आप आप जाने और आपका काम जाए आपके आपकी इलपाज है तो फिर आप मुझे बेरो आपको पता है है क्या आपको पता है कि अब आप मेरी बात सुने ना बात यह है कर देखिए आपको कुछ पता ही नहीं है आपको कुछ पता हो तो मैं कुछ सुनूं भी आपको पता है कि Article 6 सर सुने सुने आपको पता है कि आपको पता है कि United Nations के Chapter 6 और Chapter 7 की जो Resolutions है उनमें फर्क क्या होता है Do you know about it? अचा आप मुझे आपको फर्क पता है कि नहीं पता? सर मुझे नहीं मालूँ मुझे सरफ यह मालूँ है आपको आप सुने जब बोले कम सुने ज़ादा फिर बोले कम सुने ज़ादा बात यह है आप पता है सर बीज़ आप मुझे लेक्टर सुने नहीं आपको पता है नहीं नहीं सर आप मुझे आप मुझे लेक्टर आप में आपको पता है कोपी अनान चाहब की स्टेटमेंट को सुने United Nations के सर गुजारिश यह है कि अरवन साब आपने अभी कहाना है कि कतर की आप जो लास रेजुलेशन आई है उसमें उन्हें ने यूएन ने डेक्रियर किया कि बाइलेटरल इशू बन किया है अब आप खुद इसको दोनों मुआले खुद ही अपना इसको इशू को इजाज करें यह आपके लफाज है ना तो मुझे यह बता रहे हैं यूएन रेजलेशन है ना आपने का रहे हैं यह बाट डेक्रियर कर दी तो मुझे यह बता दे कि अगर आप सारा कसूर पाकिसाँ का निकालते है अगर भारत इतना अच्छा जस्टर देता है अगर भारत इतना अच्छा मोलक है कि वो इसे रादे से तंग है वो इसको इशू करना चाहता है तो उसे ये पांच अगस, दौजार बेस का क्या और विंधे का जə है आपने आप इंडिया को call out कर रहे हैं 5th of August 2019 पे की एक state जो की disputed है जिसका फैसला अभी होना है इंडिया ने उसको अपने अंदर जम कैसे कर लिया very valid point लेकिन मैं आपको ये कह रहा हूँ इंडियन state की ये policy है लेकिन आप इस हैसियत में ही नहीं है कि आप ये सवाल पूछ सकें वजय है उसकी दो कि इंडिया ने जो काम 2019 में किया वो आपने कराची agreement के तहट सब्तर साल पहले ही कर दिया था point number two इंडिया ने एक साइचिन का area which is part of जमु और कश्मीर as for the United Nations इंडिया से तो चाइना ने लिया है जंग में जंग करके ले गए आपने किया है उसे gift तो जो हिस्सा होता है disputed आपको किसने हग दिया भाई कि आप दूसरे को gift करते चलें अच्छा बात ये है कि आपका केस कश्मीर पे फ्लॉर्ड है इसलिए दुनिया आपकी मानती नहीं है बात अच्छा चले आप बात ये है कि आपने खुद ही जब एक बात कर ली तो आपकी दोनों बाते में तजाद है कि आपने उसे निकत्तर की resolution का हवाला दिया कि ये एक bilateral issue है तो फिर आपकी ये पांच अगास 2019 वाली बात को तो फिर हमने गलत किया ना तो आप भी गलत कर रहे है आप कैस को रहे है नहीं है नहीं है आप ये हैसियत ये नहीं है तो भी बात बात साथ होगे ना अच्छा जीव साब प्लीज बहुत अधर टाइम लग ल जो जो लोग होते हैं ना समझदार लोग एक तो यह है कि बैसा बैसी 70 साल हो गए हमें 73 साल 70 साल हम इसमें और लगा दें अगर हम अफोर्ड कर सकते हैं इसको दूसरी बास तर यह है मैंने आपको पहले भी बताया था कि MP नक्वी हमारे एक senior journalist थे उन्हों ने 88 में यह लिख है हमने कि यह नहीं किया और हम 70 साल से खजल खराब हो रहे हैं 70 साल और लगे रहेंगे तो यही में पीज़ा निकलेगा आप क्या समझते हैं क्या पाकिस्तानियों ने इस पे कास्ट benefit analysis किया है कि हमें इसका क्या फाइदा हुआ क्या नक्सान हुआ क्या नक्वी की बात सही देखें मैंने आपको पहले भी यह का था कि देखें यह एक प्रपोजल है यह यह खुद बाज़ाद है खुद एक फेल हो प्रपोजल है ठीक है ना इसका अभी तक कोई जो है ना कोई बी दोनों स्टेट बात वही है कि अगर हम गलत कर रहे हैं तो इंडिया कौन सा हमारे अजिए अच्छा कर रहा है इंडिया पे तो अपने हर्दर में बेकाइम है ना अगर वो अगर इसको जाल्फ करना चाहे तो इशू को तो चले वो कहेंगा ठीक है आप आए अब बैठते हैं हम बात करते हैं इसको किसी भी सूर्टेहाल में जाकर इसको बाइले जब इसको में इंडरा गांधी ने जुल्फिकार अली भुटो साब को कहा था कि लाइन ऑफ कंट्रोल को इंटरनेशनल बॉर्डर बना लेते हैं जिस पर भुटो साब ने कहा कि लेट मी गो बैक मुझे आवाम में एक महौल बनाने दें मुझे 6 मिने का वक्त दें मैं लेट मी कन्वि अजिसी बात की इस बात को जो एडना वो तस्दिक कर दी कि यह जो परपोजल है यह फेल पर पोज़ल है देखे ना आप इसमें आप एक आप पाड़ वाइंड़ रिधना इसको माचुके होते हैं अब आप एक फेक्टर और जोए ना इसमें मिस कर देंगा पीज मुंड़ पुरे हिंदुस्तान में बड़ा अच्छा सवाल और यह मैं आखरी जवाब दे रहा हूं उसके बाद बहुत ही अच्छा सवाल है इनका पूरे हिंदुस्तान के अंदर एक ही स्टेट है जहां पर मुस्लिम अक्सरियत में हैं और वो कहते हैं कि पाकिस्तान से रिष्टा क्या ला इला इला वो तो रिष्टे ला इला इला के नाम पर बनाते हैं वो शुकर है कि बाकी जो इंडिया है उसके अंदर कोई मुस्लिम अक्सरियत स्टेट नहीं है वरना इनों ने अगर हैदरबाद मुस्लिम अक्सरियत स्टेट होता तो इंदे हार्ट ओफ इंडिया एक और बहुत बड़ी insurgency इसलाम के नाम पे उबर रही होती खुदारा थोड़ी शर्व करें आर्वसाथ अब आप इस बाइब हसे बाइब को देखिए न करें सब गजारे है ये ह हिंदुरसाथ अहां पर हाकर ऐसे ना में आट आप यूज़ी तारीग है वो कोई डिटर्मिनेशन की तारीक नहीं है आपका मान रहे हैं ना कि कष्मीरी ताकसाँ के साथ मिला है यह ना सर अली गिलामी साहब ने कुछ अरसा पहले एक बयान दिया था कि मुसल्मान किसी नॉन नॉन मुसलिम सुसाइटी में नहीं रह सकता सेकुलर सिस्टम में नहीं रह सकता वो इसी तरह होता है जैसे मचली पानी के बाहर है अगर इस लॉजिक को हम मान लें तो फिर इसका मतब्द की है कि 20 करोड तो ह इंदोस्तामी मसल्मान है उनको भी हम अपने आपास बोला लें तो पाकिस्तानी फिल वो गए है कैनेडा गए है अमरीका गए है बरतानिया गए है और उस्टेलिया गए उन सब को भी बला लें अको सही इस्लामी र्यासत काइम हो जाए जाने किू अर्वं